प्रमादमा को पाने तथा उसका वास्तिक लाभ प्राप्त करने के लिए पवित्र बाइबिल में प्रमाड है कि प्रभू ने मनुष्य को अपना ही सुरूप बनाया छे दिन में स्रिष्टी रचकर साथवे दिन विश्राम किया पुरान शरीफ में प्रमाड है कि हजरत मुहम्मत को खुदा स्वयम कह रहे हैं कि मैंने तुम्हे उस परमातमा की महिमा बताने के लिए भेजा है वो परमातमा कबीर है जिसने छे दिन में स्रिष्टी रची तथा साथवे दिन तफ़ पर जाविरा जा उसकी खबर किसी पाखबर से पूछ कर तो देखो कृपया हवश्य सुनिये जगत गुरूत तत्व दर्शी संत रामपाल जी महराज के अमरित वचर झाल है ओम तत्सत इती नर्देशे ब्रम्ने तिर्विधे समर्ते ब्रहामना तेन वेदा चैगा चैविहिता पुरा ओम तत्सत इती नर्देशे ब्रह्मने ब्रह्मने का अर्थिनों ने खुद यहां ठीक है ब्रह्मने माने सचीदानंद घन ब्रह्म का परम अक्सर ब्रह्म का जो स्यम्रन करता है वो तीन विद्धी से स्यम्रन होता है और इसी का नर्देश है ओम तत सत इती नर्देश है ब्रमन है तिरविध है सबरत है ओम तो ये ब्रम का है और तत ये ये तो सर ब्रम का है शर ब्रम शर पुरुष और ये है अक्सर पुरुष का तत ये सांकेति का है गुप्त है और ये सत है ये परम अक्सर ब्रम का ये परम अक्सर ब्रम की सक्ती इस से मिलती है ब्रम की सक्ती इस से मिलती है और परब्रम यानि अक्सर पुरुस की सक्ती इस तत सांकेती का ये सब्द ये अलग है वो मंतर है और ये सत भी गुपत है वो अलग मंतर है तो ये ओम और तत मिलकर ये सत नाम बनता है दो अक्र का ये तत सांकेतिक है तो ये सत भी सांकेतिक है फिर ये आपको दिया जाता है ये दास आपको देगा ये सार नाम समझो तो तीनों मिलकर के फिर इनका अलग से जाफ होता है इन तीन मों पहले ही सत नाम दिया जाता है जिससे आपका इन दोनों मंतरों की खुब भक्ती हो जाएगी तब तीसरा नाम आपको दिया जाएगा ओम तत्सत इती निर्देशे है बर्मने बर्मने माने सची दानन्द घन बर्म यानि प्रम अक्सर ब्रम उस दिव प्रम प्रुस अम तद सती ती नर्देश है उस सती दानंद घनम ब्रम ने तिरविद समरता है इसकी तीन प्रकार से स्यमन तीन विदी है इसके स्यमन करने की और केवल इसका नर्देश है अपने आत्मों अब गीता ग्यान दाता वही है जो वेद ग्यान दाता है अब गीता जिद्धाय नंबर चार के स्लोक नंबर बतिस को देखे और फिर चाउंटिस को देखिएगा शिरीमत भगवत गीता और सिर्देदाल गोईंद का इसका नुवादक है स्लोक नंबर चार अज्धाय नमबर चार का अब सलोक नमबर अब यहां से देखिए उस 32 में सलोक को समझने से पहले अज्धाय नमबर चार के पत्तिस से प्रहम करने पड़ेगा इसमें क्या लिखा है की दूसरे योगिजन याने कोई तो विखिए योगिजन तो देवताओं के पूज़न रूप यग का ही बली बाती अनुस्ठान करते हैं यग माने पूजा देवे मन देवताओं की यग माने सादना दार्मिक अनुस्ठान दार्मिक अनुस्ठान यानि कोई तो देवताओं की ही पूजा रूप यग करते हैं दार्मिक रियाएं यग मने दार्मिक रियाएं कोई तो देवताओं की पूजा करता है और अन्य यानि कई ब्रहम अगनौ ब्रहम मही अपना लगन लगाए रहते हैं इसका अरसी यह है परवरम नी ओनली ब्रहम यह भी पढ़ लेंगे कोई नागरी लीपी है इसको पढ़ लेंगे में कोई समस्या हमें नहीं आएगी अन्वाद करता जहां विजलीते हैं इसको ठीक कर लेंगे वो ब्रहम साधना करते हैं यग के द्वारा ही आत्म शरूप यग काहवन किया करते हैं कोई आत्म चिंतन ही करता रहता है और अन्य आकान सरोतराजि समस इंड़ियों को संयम रूप संयम को ही महतो देते हैं जो हवन किया करते हैं, दूसरे योगी जन सबदादी, यानि केवल सैयम को ही महतो देते हैं, विशों के वो इंदरी रूप अगनी में हवन किया करते हैं, और सत्ताइस में, दूसरे योगी जन इंदरीयों की संपूर्ण करियाओं को, प्रानों की समस्थ करियाओं को, ग्यान परकासित आतम सैयम योग रूप अगनी मही समय करते हैं, भावन करते हैं, यानि कोई केवल ग्यान पर ही आसर आशरीत है, जैसे केवल ग्यान हो गया, और अठाइस में, कई पुरस, यानि अन् कि अहां दारे कर दिये कि त holidays को तो कुम मंदर का लठिक दुआ दिया, किते हैं वह सेम्न मुख्स मानते हैं, और कुछ़ ये हठ्थयोग तपस्या करते रहते हैं, और दूसरे कितने ही कोई योग अभ्यास करते हैं, योग आसनाजी करते हैं, इस से मुख्ष मान लेते हैं। कितने ही साधक, आइंसावादी तिक्षन वर्तों से युक्त, जैसे मुग का पट्टी बांद गनंगे पेरा गोमते हैं, इसी को मुक्ष मानते हैं, और यतनसील पुरुष, सवध्धै रूप ग्यान यग को करने वाले हैं, कुछ सवध्धै करते हैं, जैसे गीता जी का एक प और कितने ही योगी जन अपान वाईयो में प्राण वाईयो को, ये अपने सुखस, सुखस, सुखस को सुखसम करके ही, इसी में नहीं सोचने काफी सुमें में तक बिना सुखस लिये ही रह जाते हैं, इसे क्या लाब होता है, वो बात की बाते हैं, ऐसे कुछ साधना करते है वैसे ही अन्यययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययय खावे हैं कोई फूल फूल खावे हैं कोई जल दूद आ रही है दूद दूद पर रहता है और कुछ प्राणायम ही करके अपने स्रीर को योग अभ्यास से ही कुछ से ही अपने बगती को मानते प्राणायम प्रायन यानि प्राणायम प्राश्रित पुरुष प्राण और अप पान की गती को रोक कर प्राणों को हावन क्या करते हैं ये सभी सादक यगों दुआरा यहां थोड़ा सा ये गडबर कर गया यगों दुआरा पापों का नास करने देने वाले यगों के जानने वाले हैं इसका आरशी है कि सभी अपनी अपनी सादनाओं को पाप नासक जानते हैं मानते हैं इसलिए तो कर रहे हैं जो नबेरा पट जा यह साधना ठीक हो उसी दिन ना छोड़ देंगे तो यह अपने अपने दोवारा अपने साधनों को पाप नास करने वाली जानते हैं यह अनुआ थोड़ा सा फिर बदल कर दिया इकत्तिस में यहां इसका दो परमान है इसका बहुत कोड़ वर्डों है यह और इसमें इसकी व्याक्या अगर दास करने लगेगा तो लगवो तीन गंटे में जाके यह इतना कंसेप्ट कलियर होगा आपका लेकिन इसको फिर समय आने पर बताएंगे अब इतना ही समझो कि जो सच साधना करते हैं जो सही साधना करते हैं जैसे हम पर्थम मंतर आपको देते हैं थोड़ा सा हिंट देता हूँ उसकी कुछ बगती तो आपके यहां संसारिक सुखों में खरच हो जाती है उससे भी कुछ बचती है वो आपके आगे सहोग देती है आगे चलने में अन्य बगती करने हैं तो इस यग से यहां धार्मिक अनुष्ठानों में जो की हुई साधना है उससे आपकी जो बगती य उसका यहा उसका प안तर है. क्योंकि काल कारेंद उतरने के बाद भी हमारी कुछ भःती हमारे पास सेस रह जाती है. तो उसके कारण हम पर सदलोग जाते हैं. त το तीन मंदर का हम जाप करते हैं. ओम, तत, सत, तत, और सत यह सांग के दिखी. तो ओर में से औम और सत दूसरा मंतर उसकी हम कमाई यहां दे देंगे और तीसरे मंतर की हमारे पास बच जागी वो हमें अमर करेगी शार नामोल यहां विष्यस इसका यह प्रमाण है लेकिन आगे चलते हैं वो तो वो सनातन प्रमात्मा सनात नम ब्रहम यानी उस सनातन परमात्म, तो सबसे आख, वो परीभु, परीभु, ये दुरु बिंदक धैनल मरर 40 की सिलोक, नमर 8 मैं, उस कवीर मनिसी को परीभु, स्वम्भु कहा है, यानी प्रीभु माने, सबसे पहले परगट परमात्म, सनातन बरम, स्वम्भू, स्वम्भढत होने वा सनातन सबसे पहले पर्मात्मा पर्थम भगवान को प्राप्त करते हैं और येगने करने वाले जो साधना करते ही नहीं तो यह साधना करने वालों पुरसों के लिए तो नहीं तो ये सनसार सुखदाई मुनसलोक भी सुखदाई नहीं है अब 32 में कमाल कर गिया है चोथे जाए के 32 में इस परकार इस परकार और भी बहुत तरह के यग जासे भी 35 से लेकर 30 तक आपने पढ़िया है कहती है इस परकार के बहुत परकार के तरह के एमेम माने अन्य बहुत परकार के यहां लिख जिया इन्होंने गल्द अरत कर जिया बर्मने कारत कर जिया वेद की बर्मने मुखे बर्मने मुखे इन्होंने बर्मने मुखे कारत जिया गल्द कर जिया वाणी तो ठीक है यह बर्मने कारत गल्द कर जिया ब्रह्मने कार्ष लिखना था सची दानत गन ब्रह्म की वानी में अभी आपने सतर में ध्याय के तेईस में सलोक में तो देखा यह देखिएगा सतर में ध्याय के तेईस में सलोक में अभी अभी आपने तुरत पड़ा था कि ओम तठसत इती निर्दे स्यम्हेर ब्रह्मने तिर्वित्वर्ण्यуч़ 15avaşה ब्रह्मने कहा यहां सेयर लेते हैं। इन्हीं के सब्ड़ों में। ओम तठसत यह ऐसे यह तीन परकार का सचीदानंदगं ब्रह्म्ह यह ब्रह्म्हार थैं। यानि परम अक्सर ब्रह्म यहां देखिया फिर हम यहीं आते हैं अब चोथे जायका हम फिर देख रहे हैं चोथे जायका यह फिर बत्तिसमा मंतर यहीं पर है बत्तिसमा मंतर इस परकार और भी बहुत तरह के यग यानि धार्मिक अनुष्ठान की जानकारी धार्मिक किरियाओं की जानकारी बर्मने मुखे सचीदा नंद घनबर्म की वानी में सचीदानंद घंबरम की वानी में विस्तार से कहे गए हैं वो कबीर वानी में उन सब को तू करम जान यानि सारी ली क्रिया दोवारा संपन होने वाले जान और इस परकार जान कर उनके अनुष्ठान दोवारा तू करम बंदन से सरवता मुक्ष हो जाएगा अब 33 में में क्या कहा है ये 33 में में क्या कहा है ये देखिएगा हे परंतम अरजुन दर्व में यग की अपेक्षा